बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Cantab Publishers video session. इस लेसन को पढ़ने के लिए आपके पास कैम्ब्रिज स्कॉलर सीरीज़ की सोशल स्टडीज़ ग्रेड वन की किताब, आपकी वर्कबुक, आपका समर पैक और रिसोर्स पैक होना चाहिए। आपकी वर्कबुक और आपका समर पैक आपको इस लेसन को बेहतर तरीके से प्रैक्टिस करने में हेल्प देंगे, जबकि आपका रिसोर्स पैक हमारे टीचर्स, हमारे पेरेंट्स, हमारे प्रिंसिपल के लिए बच्चे को सबक बेहतरीन तरीके से समझाने में मदद देगा। हमारा समर पैक और हमारा रिसोर्स पैक आपको कैंटब की वेबसाइट से इजीली मिल जाएगा। तो आज हम देखते हैं हमारा लेसन क्या है। आज हम सोशल स्टडीज़ ग्रेड वन के लेसन नंबर फाइव का सेकंड एसएलओ देखेंगे। हमारे पास आज सेकंड एसएलओ है identify different kinds of houses. इस एसएलओ के बाद बच्चा इस काबिल हो जाएगा कि वो घरों की मुख्तलिफ़ अक़साम को पहचान सके। अपने घर के अलावा वो मुख्तलिफ़ घरों को देख के पहचान सके कि ये घर कौन सा है या ये घर किन चीज़ों से मिलकर बना है। हम आज ना सिर्फ ये देखेंगे कि घर की अक़साम कौन सी हैं, बल्कि हम ये भी देखेंगे कि घर बनाने में किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। हमें किसी भी घर को कंस्ट्रक्ट करने के लिए किस तरह के मटेरियल्स की ज़रूरत होती है और उसके साथ साथ वो तमाम मटेरियल्स किस तरह के घरों में और किस जगह पर इस्तेमाल किए जाते हैं। इस एसएलओ को हम अपने लिसनिंग और स्पीकिंग के स्किल के थ्रू अचीव करने की कोशिश करेंगे। हम पहले सुनकर और बोलकर इस एसएलओ को सीखेंगे। Types of houses. The types of houses include bungalow, apartment, mud house, hilly area houses and igloos. All these kinds of houses are made up of different materials. These materials include cement, iron rod, glass, wood and mud. The city houses are made up of materials like cement, iron, wood, glass, whereas the houses in villages are made up of mud and wood. कि आपके घर की काइंड्स कौन-कौन सी अक़साम हैं, कि कौन-कौन से मटेरियल इस्तेमाल होते हैं। इन मटेरियल्स के इस्तेमाल में आपने देखा कि विलेजेस यानी कि गांव के घरों में किस तरह का मटेरियल इस्तेमाल होता है और शहरों के घरों में किस तरह का मटेरियल इस्तेमाल होता है। उसके बाद आपने सीखा, इसमें सुना कि बिल्डिंग्स मुख्तलिफ़ तरह की हैं, यानी कि घर मुख्तलिफ़ तरह के हैं।
गांव में घर और तरह के होते हैं, कच्चे घर मिट्टी के बने हुए। शहरों में घर और तरह के होते हैं, पक्के घर, सीमेंट, कंक्रीट और आयरन इस तरह के मजबूत मवाद से मिलके बनाए जाते हैं शहरों में घर। और शहरों में घर जो होते हैं वो बंगलों के साथ साथ ऊंची इमारतों की सूरत में भी पाए जाते हैं। आप अक्सर देखेंगे अपने इर्द गिर्द शहरों में कि बड़ी बड़ी इमारतें पाई जाती हैं, जिनको हम अमूमन अपार्टमेंट्स भी कहते हैं। उसके बाद आपने एक और चीज़ यहाँ पर देखी कि अगर क्लाइमेट चेंज हो जाए, जिस तरह अगर मैं शहर में रह रही हूँ तो मेरा घर एक बंगलों की तरह, एक आम घर की तरह होगा या अपार्टमेंट में होगा। अगर मैं गांव में रह रही हूँ तो मेरा घर मिट्टी का होगा, क्योंकि शहरों का मौसम और गांव का मौसम मुख्तलिफ़ तरह का है। वहाँ पे सर्दी गर्मी आती तो है लेकिन वो इस कदर शदीद नहीं है। लेकिन बर्फ़ानी इलाके जहाँ पर साल का ज़्यादा टाइम बर्फ़ पाई पड़ती है, ऐसी जगहों पर हम लोग ना तो मिट्टी से घर बना सकते हैं ना हम सीमेंट के घर बना सकते हैं, क्योंकि ये घर हम लोगों को गर्म रखने में नाकाम है। तो इस तरह की जगहों पे हम इग्लूज बनाते हैं। तो घरों की इकसाम के साथ साथ घरों का मवाद, उनमें इस्तेमाल होने वाले मवाद, उनकी देखने की जो एक घर बनने के बाद जिसकी लुक आती है वो, और घर वेदर और क्लाइमेट के मुताबिक बनाए जाते हैं। तो बच्चों, आपने आज सुना कि घरों की सिर्फ अक़साम ही मुख्तलिफ़ नहीं होती हैं, बल्कि उनके मटेरियल्स भी मुख्तलिफ़ होते हैं, उनकी शेप भी मुख्तलिफ़ होती है, और अगर हमारा क्लाइमेट उसमें इफ़ेक्ट कर रहा है, क्लाइमेट के मुताबिक घर की बिल्कुल एक मुख्तलिफ़ शेप भी निकल आती है। वो घर कोई आम घर की तरह आपके या मेरे घर की तरह नहीं पाया जाता, बल्कि इग्लूज जो बर्फ़ में घर बनाए जाते हैं उनकी तरह पाया जाता है। तो आज आपने अपने इस लेक्चर में सुना कि घर की अक़साम कौन कौन सी हैं और घर किस तरह के पाए जाते हैं। हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में इसी एस एल ओ को रीडिंग के थ्रू और पिक्चर रीडिंग के थ्रू अचीव करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हमने आपके लिए एक एक्टिविटी डिज़ाइन की है। इस एक्टिविटी में सबसे पहले आपने आस्क योर फादर, अपने फादर के पास जाना है। Ask him the type of your house. आपने अपने फादर के पास जाना है और उनसे पूछना है कि आपका घर कौन सी किस्म का है। आपका घर मड हाउस है, स्टोन हाउस है, स्लोप हाउस है, बंगलो है, अपार्टमेंट है, क्या है आपका घर। आपने अपने फादर से अपने घर की टाइप पूछनी है और उसके बाद आपने ख़ुद से ये फाइंड आउट करना है कि इस घर के लिए, इस घर को बनाने में कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ है और साथ साथ इस घर के लिए कौन सी वेदर कंडीशन सूटेबल रहेगी। ये देखिए एक्टिविटी अपनी, ask your father the type of your house and then find out the material used in the construction of your house. Also find out which type of weather condition it is suitable for. अपने फादर के पास जाएं, उनसे अपने घर की टाइप पूछें और उसके बाद आप खुद से फाइंड आउट करें कि उसमें कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ है और आपके घर के लिए कौन सी वेदर कंडीशन सूटेबल रहेगी। ये फाइंड आउट करने के बाद आप अपने फादर के पास दोबारा जाएं और उनको बताएं कि आपने क्या फाइंड आउट किया, आपकी क्या फाइंडिंग्स हैं। Go to your father again and tell him what are your findings regarding to your house. अपने फादर को जाकर बताएं कि आपने क्या फाइंड आउट किया कि आपके घर में, घर की कंस्ट्रक्शन में कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ है और आपके घर को बनाने के लिए किस वेदर कंडीशन को देखा गया है। अपने घर की वेदर कंडीशन, अपने घर को बनाने के लिए मद्देनज़र रखे जाने वाली वेदर कंडीशन और उसके बनाने में इस्तेमाल होने वाला मटेरियल आप अपने फादर को बताएं और उनसे पूछें कि आपका जवाब ठीक था या नहीं। हम अपने इसी एस एल ओ को अपने नेक्स्ट लेक्चर में रीडिंग के थ्रू अचीव करने की कोशिश करेंगे। उसमें हम टेक्स्ट रीडिंग भी देखेंगे और पिक्चर रीडिंग भी देखेंगे। अभी के लिए थैंक यू सो मच।